Dear viewers, you are most welcome in your own educational YouTube channel six dimension SGP। और आज का हमारा जो टॉपिक है बड़ा ही महत्वपूर्ण, बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और आज का टॉपिक हमारा है इल्म और अमल को लेकर, Knowledge and Practice को लेकर। वैसे तो ये देखने में आता है डियर व्यूअर्स, आप सभी देखते हैं कि आजकल इल्म से, ज्ञान से, तालीम से लोगों का कटाव हो रहा है, लोगों की दिलचस्पी नहीं है। अगर आप सोशल मीडिया, यूट्यूब, व्हाट्सएप पर देखें तो आदर्श टाइप की बहुत सारी वीडियोस आपके सामने होती है, आप उनमें इंटरेस्ट लेते हैं। लेकिन जैसे कोई पढ़ाई लिखाई से रिलेटेड कोई वहाँ पर वीडियो आती है या कोई बात होती है तो आप उसको या तो स्किप कर देते हैं या वीडियो को बंद कर देते हैं, यानी उसको देखना भी हम पसंद नहीं करते। यही वजह है कि आज हमारे जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो भी कहीं ना कहीं इससे बेतवज्जही या उससे कट ऑफ उनका होता जा रहा है। तो हमें चाहिए कि हम एजुकेशन की तरफ ध्यान दें और उसको उतारें, क्योंकि एक सोसाइटी के लिए एक एजुकेशन पर्सन होना ज़रूरी है। नहीं, एजुकेशन का मतलब ये होता है कि हमें स्टूडेंट को हमें ऐसी एजुकेशन देनी है ताकि वो किसी भी सोसाइटी में फ़िट हो सके, क्योंकि एजुकेशन का मकसद ही यहाँ पर सोसाइटी में फ़िट होना होता है। तो आज हम इसी बात को लेकर इल्म और अमल के रिश्ते की यहाँ पर बात करेंगे कि इल्म और अमल का क्या रिश्ता है। What is the attachment of knowledge and practice here we will discuss today on this topic. यानी इल्म और अमल का यहाँ पर बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है, दोनों का एक चोली दामन का साथ है, दो एक पहिए की तरह होते हैं और इंसान से दोनों रिलेटेड होते हैं। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और आज की वीडियो में हम कुछ, हमारे पास कुछ क्वेश्चन हैं, यहाँ पर कुछ सवाल भी हैं जिनका हम यहाँ पर आज हल निकालने की कोशिश करेंगे। उसमें से हमारा यह क्वेश्चन है कि इंसान कहाँ पर छिपा होता है। एक क्वेश्चन और हमारा कि कोई भी काम हम हंड्रेड परसेंट, सौ फीसदी कोई भी काम हम कैसे सीख सकते हैं, और कौन सा इल्म बुलंद मर्तबा होता है, कौन सा इल्म हाई क्वालिटी का इल्म होता है, कौन सी नॉलेज हाई क्वालिटी की नॉलेज होती है, हम इसके बारे में भी आज यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और कौन से इंसान की ख्वाहिश इच्छाएं कभी भी पूरी नहीं होती, और कौन सा इल्म ऐसा होता है, कौन सी नॉलेज, कौन सा ज्ञान ऐसा होता है जिसका कोई फ़ायदा हमें नहीं मिल पाता। तो इस तरह के ही हम कई क्वेश्चन हम आपके सामने लेकर आए हैं, तो चलो उनको शुरू करते हैं। Let us start. तो डियर व्यूअर्स, हम आपको अपने क्वेश्चन की तरफ लेकर चलते हैं और आप बड़े ध्यान से सुनिएगा। जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी गार्जियंस हैं, मेरे दोस्त भाई, जितने भी सब लोग हैं, इस सबको बहुत ही हमें ध्यान से समझना है। हमारे यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन निकल कर था इल्म और अमल का रिश्ता, यानी attachment of knowledge and practice, यानी जो ज्ञान होता है, जो हमारा हुनर होता है, जो भी हम सीखते हैं, जो भी तजुर्बात होते हैं हमारे, जो भी एक्सपीरियंस होते हैं, उनका और प्रैक्टिस का यहाँ पर क्या रिश्ता है। ज्ञान का और जो हमारी अभ्यास होती है, जो हमारी व्यवहार में नॉलेज होती है, उसका यहाँ पर क्या रिश्ता देख लीजिए। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ये एक इंसान है, एक पर्सनैलिटी है, एक पर्सन है, और यहाँ पर आप देखते थे इल्म यानी नॉलेज है उनकी, इन्होंने यहाँ पर नॉलेज गेन की है। ये नॉलेज आप स्कूल में जाकर भी गेन कर सकते हैं, ये नॉलेज किसी आप किसी शिक्षक के पास रहकर भी गेन कर सकते हैं, या आप फैमिली में रहकर भी गेन कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अमल अमल और ये प्रैक्टिस है हमारी बिल्कुल इसी तरह जैसे आप स्कूल में अगर पढ़ते हैं तो वहाँ पर आप देखते हैं कि आपका ये मान लिया स्कूल होता है तो वहाँ पर एक थ्योरी होती है, जो थ्योरी होती है वहाँ पर और एक प्रैक्टि प्रैक्टिकल होता है। आप जानते हैं कि थ्योरी का पेपर अलग होता है, प्रैक्टिकल का पेपर वहाँ पर प्रैक्टिकल अलग होता है, उसके मार्क्स यहाँ पर इंक्लूड होते हैं। और कुछ यहाँ पर सब्जेक्ट ऐसे होते हैं उसके लिए बिल्कुल ही कंपलसरी होता है कि अगर आप प्रैक्टिकल नहीं देंगे तो इसमें पास नहीं होंगे। यानी कुछ में तो ये होता है कि प्रैक्टिकल और थ्योरी में आपको अलग अलग यहाँ पर पास होना पड़ता है। तो देख लीजिए यहाँ पर इंसान जब एक इंसान होता है, एक बच्चा पैदा होता है तो धीरे धीरे वो आगे बढ़ता है तो वो उसका इल्म, उसका नॉलेज, उसकी इल्म बढ़ता जाता है, उसमें इंक्रीमेंट होता जाता है, उसकी बढ़ोतरी होती जाती है। लेकिन यह इल्म तब तक इंसान को फ़ायदा नहीं देता, तब तक कोई फ़ायदा नहीं होता। आपने कितना भी इल्म हासिल कर लिया हो, कितना भी ज्ञान आपने प्राप्त कर लिया हो, कितना भी एक्सपीरियंस ले लिया हो, लेकिन जब तक आप उसको अमल में नहीं लाएंगे, व्यवहार में नहीं लाएंगे, या कहने का मतलब जब तक उससे कोई सोसाइटी को आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, तब तक वो इल्म हमारा बेकार है। तो ये देख लीजिए, एक तरह से इंसान है, इसकी दो आंखें होती है, टू आइज़ होती हैं, दो आंखों की तरह बिल्कुल यहाँ पर ये आपको नज़र आ रहा है कि ये इल्म है यहाँ पर और ये अमल है, दोनों साथ साथ अगर हैं तो यहाँ पर कामयाबी रहेगी। उसके बाद देखिए इल्म यहाँ पर इंसान के लिए इल्म है, इल्म हासिल कर लिया है, लेकिन अमल अगर नहीं होगा, अगर ये इसको हटा दीजिए, खाली इल्म है, तो वो सोसाइटी के किसी भी काम का, किसी भी फ़ायदे का यहाँ पर साबित नहीं होगा, इसलिए वो इल्म यहाँ पर सब बेकार है। और यहाँ पर इल्म और ज्ञान दोनों एक पहिए की तरह भी हैं, काम करते हैं। एक गाड़ी के जैसे पहिए होते हैं तो यहाँ पर पहिए की तरह भी काम करते हैं। और इनका एक बड़ा ही गहरा डीप यहाँ पर अटैचमेंट होता है इल्म का और अमल का, यानी यहाँ पर नॉलेज और प्रैक्टिस का बड़ा ही महत्वपूर्ण यहाँ पर अटैचमेंट होता है और इस अटैचमेंट को यहाँ पर बनाए रखना होता है। अगर मान लिया एक इंसान है, उनके पास नॉलेज है लेकिन अमल नहीं है, तो नॉलेज क्या करती है, इनको कॉल करती है, नॉलेज इनको कॉल करती है, इनको पुकारती है, अमल को पुकारती है। अगर अमल उनकी बात सुन लेता है, यानी नॉलेज की बात सुन लेता है प्रैक्टिस, तो यहाँ पर फिर प्रैक्टिस होती है, उसके बाद इंसान यहाँ पर सक्सेस हो जाता है, उसको सोसाइटी को इससे फ़ायदा होता है। लेकिन अगर किसी इंसान के पास इल्म है और इल्म नॉलेज प्रैक्टिस को कॉल करता है, पुकारता है और प्रैक्टिस उसकी बात नहीं सुनती, यानी ये इल्म ये नॉलेज प्रैक्टिस में नहीं आ पाता, तो क्या होता है डियर व्यूअर्स, वहाँ क्या होता है कि ये एक दिन अगर ये प्रैक्टिस में नहीं आ पाता तो एक दिन ये जो नॉलेज होती है ये भी इनसे इंसान से चली जाती है, ये भी एकदम यहाँ से गायब हो जाती है, दूर हो जाती है और इससे भी इंसान को यहाँ पर कोई फ़ायदा नहीं हो पाता। तो यहाँ पर यही ज़रूरी है कि जब भी हम कोई नॉलेज लें उसकी प्रैक्टिस भी करें। और प्रैक्टिस करने के लिए आपने सुना भी है कि Practice makes a man perfect, यानी एक इंसान को जो प्रैक्टिस होती है वो इंसान को परफेक्ट बनाती है। Practice makes a man perfect, ये आप ने पढ़ा है, पढ़ते रहते हैं कि यहाँ पर कि प्रैक्टिस ही एक आदमी को परफेक्ट बनाती है, क्योंकि बिना नॉलेज से, ज्ञान से कोई यहाँ पर परफेक्ट नहीं बनता जब तक वो हमारे अमल में नहीं आएगी। और पता भी नहीं चलेगा किसके पास क्या इल्म है जब तक वो सोसाइटी में नहीं निकलेगा, सोसाइटी को उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आपने देखा कि इल्म और अमल का यहाँ पर कितना बड़ा महत्वपूर्ण यहाँ पर रोल है और कितना बड़ा इसका अटैचमेंट है। डियर व्यूअर डियर व्यूअर्स, अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, इनकी इंसान कहाँ छिपा रहता है, यानी पर्सन ही हिडन वेयर, यानी कहाँ पर इंसानियत हमारी छिपी रहती है। हम इंसानियत को कैसे जाने कि कौन इंसान कैसा है, यानी एक हमारे पास सामने एक पर्सनालिटी है, हम उसके बारे में कैसे जाने कि उसका कैरेक्टर कैसा है, उसकी लैंग्वेज कैसी है, उसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, वो कै, कैसा व्यवहार है उसका, ये कैसे हम उसको जाने। यानी हमें फॉर एग्जांपल अपने बच्चे को, अपने एक स्टूडेंट्स को एक टीचर के हवाले करना है तो हम कैसे जानेंगे टीचर कौन कैसा है, उसका व्यवहार कैसा है, तो ये हमें कैसे पता चलेगा। यानी उसकी पर्सनालिटी हम कैसे जानेंगे, तो यानी उसकी पर्सनालिटी कहीं ना कहीं छिपी होती है, और वो छिपी कहाँ होती है देख लीजिए। हम यहाँ से देखते हैं ये एक इंसान है, यहाँ पर एक पर्सनालिटी है और यहाँ पर ये एक पर्दा मान लीजिए लगा हुआ है और इसके पीछे छुपे हुए हैं, यानी कहाँ पर ये हिडन है। देख लीजिए यहाँ पे ज़बान है हमारी, जो टंग टंग होती है, जो हमारी ज़बान होती है जिससे हम बोलते हैं, ये यहाँ पर ये हमारे सेंस ऑर्गन्स में आती है यहाँ पर, तो इसके पीछे इंसानियत हमारी छिपी होती है। अगर यानी कहने का मतलब है कि जब तक हमारी ज़बान नहीं खुलेगी, जब तक हमें इंसानियत का कुछ भी पता नहीं चलेगा कि कौन इंसान यहाँ पर कैसा है। तो ये ज़बान के थ्रू ही यहाँ पर हमारी इंसानियत, यानी हमारी जो भी नॉलेज है, हमारी जो भी इंसानियत है, जिसका जो भी कैरेक्टर है, वो यहाँ पर ज़बान खुलने से ही पता चल जाता है। आप देखते हैं कि ज़बान जब हम बोलते हैं तो उसकी भाषा, उसकी लैंग्वेज भी हमें पता चल जाती है कि किस इंसान की भाषा लैंग्वेज कैसी है, और ये भी हम आइडिया लगा सकते हैं कि ये इंसान कितना पढ़ा लिखा हो सकता है, किस सोसाइटी से रिलेटेड हो, हो सकता है, इनका कैरेक्टर कैसा हो सकता है, ये भी हम यहाँ पर उससे आइडिया लगा सकते हैं। यानी इन कहने का मतलब ये कि अगर हमें अपने आप को पेश करना है तो हमें कुछ ना कुछ यहाँ पर मुँह खोलना होगा। आप देखते हैं कि क्लासेस में भी हम देखते हैं कि कुछ स्टूडेंट्स चुप रहते हैं, वो नहीं बोल पाते, बिल्कुल चुप रहते हैं, कोई क्वेश्चन भी नहीं पूछते। तो मैं मेरा उनसे यही उनसे यहाँ पर रिक्वेस्ट रहेगी कि वो कृपया करके प्लीज़ वो यहाँ पर अपने टीचर से, अपने जो भी उनके प्रॉब्लम सॉल्वर हैं, पथ प्रदर्शक हैं, उनसे क्वेश्चन करें और उनसे डिस्कस भी करें, ताकि टीचर्स को भी पता चल सके कि आपकी नॉलेज क्या है, आपकी नॉलेज में क्या खामी है, आपको कितनी नॉलेज है और उसमें कितनी कहाँ पर सुधार करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर यही बात कहा गया कि इंसान कहाँ छिपा रहता है, तो यहाँ पर इसका सिंपल सा यही रिप्लाई यहाँ पर आंसर होगा कि इंसान अपनी ज़बान के पीछे छिपा रहता है, यानी ज़बान ही के थ्रू हम उसको जान सकते हैं कि इंसान क्या है। Dear viewer.
डियर व्यूअर्स, अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि कौन सा इल्म बुलंद मर्तबा होता है, यानी ऐसा कौन सी नॉलेज है, कौन सी एजुकेशन है जिसकी जो हाई रैंक होती है, जिसकी हाई पोजीशन होती है, तो हम उस इल्म को यहाँ पर देख लेते हैं। हो सकता है हमारे सामने कई कैंडिडेट्स हों और सभी के पास वहाँ पर नॉलेज हो, सभी के पास ज्ञान हो, लेकिन कौन किसके ज्ञान की रैंक और पोजीशन हाई होती है, हमें यहाँ पर ये देखना होगा। ये देख लीजिए हमारी ज़बान है और ये हमारा पूरी बॉडी है, पूरा बदन शरीर है और ये हमारी पूरी ज़बान है। अब यहाँ पर देख लीजिए, अगर हमारे पास नॉलेज है, नॉलेज है, इल्म है, ज्ञान है, लेकिन वो हमारी बॉडी से ज़ाहिर नहीं हो पा रही है, वो यहाँ पर विजिबल नहीं है, नमूदार नहीं है, प्रकट नहीं हो पा रही है, यानी वो नॉलेज को हम किसी भी अपनी बॉडी के पार्ट से, हाथ से, पैर से, किसी भी हिसाब से हम उसको वहाँ पर प्रकट ज़ाहिर में नहीं देख पा रहे हैं। तो ऐसे जो इल्म होगा वो हमारा वैल्यूलेस होगा, यानी कॉस्टलेस होगा, बेकदर होगा, उसकी कोई यहाँ पर, उसकी कोई भी यहाँ पर कीमत नहीं होगी। तो हमें ये ऐसा इल्म हमारे लिए कोई फ़ायदेमंद नहीं होगा, यानी सोसाइटी को ये इल्म कोई भी फ़ायदा पहुँचाने वाला नहीं होगा, इसलिए ये इल्म यहाँ पर बेकदर होगा, इसलिए ये कोई भी इसका कोई भी बुलंद मर्तबा नहीं होगा। यानी बुलंद मर्तबा होने के लिए, इल्म की जो हाई रैंक होने के लिए या हाई पोजीशन में होने के लिए ज़रूरी है कि वो हमारी बॉडी से बाहर निकले, यानी ज़बान से बाहर निकले और हमारी वो अमल में आए, यानी प्रैक्टिस में आए, हम उसको प्रैक्टिस में लाएँ और उससे हम कोई भी ऐसा वर्क करें जो सोसाइटी को यहाँ पर फ़ायदा पहुँचाए। डियर व्यूअर्स, हमारा नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि कौन सा इल्म फ़ायदा नहीं देता, यानी which knowledge is not useful या प्रॉफिटेबल, हमारे लिए कौन सा फ़ायदेमंद नहीं होता। यहाँ पर इल्म देख लीजिए, हम पहले देख लेते हैं कि इल्म यहाँ पर there are two types of knowledge here, यानी इल्म के यहाँ पर दो टाइप बताए गए हैं। एक ऐसा इल्म है जो हमने ग्रहण कर लिया है, यानी दिल मन में हमारे रच बस गया, हमारी बॉडी में उतर गया है, हमने उसके ऊपर पूरा अमल कर लिया, पूरे एक्सपीरियंस में हमारा आ चुका है। एक दूसरा इल्म वो होता है जो सुना सुना इल्म होता है, यानी जिसकी कोई भी हकीकत अभी हमारे सामने नहीं आ पाती है, सुनी सुनाई बात होती है। आप देखते हैं कभी कभी हम कुछ बातें सुन लेते हैं तो वो सही भी हो सकती हैं, गलत भी, तो ऐसा सुना सुना इल्म हमें यहाँ पर कोई फ़ायदा नहीं दे सकता। बल्कि जो सुना सुना इल्म इस तरह का होता है, जब तक हम उसकी तहकीकात ना करें तो वो हमारे लिए नुकसानदायक भी हो सकता है, हार्मफुल भी हो सकता है। डियर व्यूअर्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि कौन से ख्वाहिशमंद सेर नहीं होते, यानी ऐसी कौन सी पर्सनालिटी है जो कभी भी सेटिस्फाई नहीं होती, जो उनके पास होता है उससे सेटिस्फाई नहीं होती, यानी और उनको इच्छा होती है कि और उसको बढ़ाया जाए। तो इस तरह के हमारे सामने दो पर्सनालिटी यहाँ पर निकलती हैं, दो शख्सियत यहाँ पर व्यक्तित्व निकल कर आते हैं जो कभी भी सेटिस्फाई नहीं होते। एक तो हमारे पास तालिब इल्म होता है, यानी स्टूडेंट्स होता है, विद्यार्थी होता है, जो कभी भी जिसके जो उसके पास इल्म होता है वो उससे कभी भी सेटिस्फाई नहीं होता है, यानी उसकी इच्छा होती है कि और मैं इल्म बढ़ाऊँ, यानी इल्म की तरफ वो बढ़ता जाता है। यहाँ यहाँ तक कि वो ये मान लीजिए कि बच्चे बचपन से लेकर और बुढ़ापे तक वो कुछ ना कुछ यहाँ पर इल्म हासिल करता रहता है, नॉलेज गेन करता रहता है। तो ये इस तरह की पर्सनालिटी होती है कि कभी भी ये सेल नहीं हो पाते, कभी भी ये सेटिस्फाई नहीं हो पाते, अपने आप को कभी भी कंप्लीट नहीं होते हैं। यानी एक टीचर भी अगर एक टीचर भी अच्छा टीचर होता है तो वो हमेशा अपने आप को एक स्टूडेंट ही मानकर चलता है और वो स्टडी को अपनी जारी रखता है और अपना ज्ञान को, अपनी नॉलेज को बढ़ाता जाता है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर दूसरा जो हमारी पर्सनालिटी है इस तरह की जो कभी भी सैड नहीं होती, जो कभी भी सेटिस्फाई नहीं होती, वो है सीकर, ऑब्जेक्ट सीकर, यानी दुनियावी इच्छुक, जो हाँ, दुनिया की इच्छुक इच्छा रखते हैं, यानी दुनिया के धन दौलत माल माया इसकी तरफ भागते हैं, तो वो भी कभी भी उनके पास कितना भी धन दौलत हो जाए, वो कितने भी यहाँ पर अमीर हो जाएँ, लेकिन कभी भी वो अपनी उनकी इच्छाएँ पूरी नहीं होती। वही चाहते। डियर व्यूअर्स, हमारा नेक्स्ट यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि कोई भी काम हंड्रेड परसेंट कैसे सीखें, यानी लर्न एनी वर्क हंड्रेड परसेंट, यानी पूरी तरह से हम कोई काम कैसे सीखें, क्या उसका मेथड हो सकता है, क्या तरीका हो सकता है। देखिए, कोई भी इंसान अगर ये कह, ये कहता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ, तो इस दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान हमारे सामने अभी हम नहीं कह सकते कोई इंसान ऐसा है कोई कह सकता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ। हाँ, कुछ इंसान इस दुनिया में होते हैं, लाखों करोड़ों में एक इंसान ऐसा होता है, ऐसे कुछ विद्वान हैं जो ये कह सकते हैं कि हम सब कुछ जानते हैं, हम हर चीज़ का हमारे पास नॉलेज है, हर चीज़ का हम ज्ञान रखते हैं। लेकिन आजकल हम देखें जनरली अगर नॉर्मली देखें तो कोई भी इंसान ये कह सकता कि मैं सब कुछ जानता हूँ, यानी हमें ये कहने की आदत डालनी चाहिए कि मैं नहीं जानता, कि मैं नहीं जानता। और अगर तो हमें ये कहने की आदत यहाँ पर डालनी होगी, हमें ये होना चाहिए कि हम किसी भी काम को अगर नहीं जानते तो हमें कहना, हमें शर्म नहीं करनी चाहिए कि मैं नहीं जानता। तो और अगर कहीं ना कहीं वो एक दिन सक्सेस नहीं हो पाएगा, यानी कहीं ना कहीं वो नाकाम ज़रूर होकर रहता है। तो ये हमें कहने में कोई शर्म नहीं होनी चाहिए कि मैं नहीं जानता, जो काम नहीं आता तो उसमें हमें शर्म नहीं होनी चाहिए। इसलिए देखिए, कोई भी काम है, कोई भी वर्क है, हम उसको हंड्रेड परसेंट कैसे सीख सकते हैं और क्या सीख सकते हैं ये देखना है। जैसे हम किसी भी चीज़ का स्टडी करते हैं या रीडिंग करते हैं, स्टडी करते हैं, टीचिंग हम क्लास में पढ़ते हैं या कोई सीखते हैं, तो खाली बुक पढ़ने से या टीचिंग करने से, स्टडी करने से हम ओनली उस, उस काम करते हैं कि उनके पास और हो जाए। जो करोड़पति हैं वो अरबपति बनना चाहते हैं और जो अरबपति वो और आगे बढ़ना चाहते हैं। तो इस तरह से उनकी इच्छाएँ कभी भी मरने तक भी उनकी इच्छाएँ पूरी कभी भी नहीं हो पाती। तो इस तरह लेते हैं कि हमें टी बनानी है, चाय तैयार करनी है, तो चाय तैयार करने के बाद हमारे पास हम ये एक बुक में पढ़ें कि चाय बनाने के लिए हमें कौन कौन सा मटेरियल चाहिए, कौन कौन सा मटेरियल की रिक्वायरमेंट है। तो खाली हम कुछ ना करें, खाली उसको स्टडी करें तो क्या हम चाय बनाने सीख जाएंगे? नहीं, हम सिर्फ उसकी नॉलेज हमें हमारे पास आ जाएगी, हमारे पास अभी उसकी प्रैक्टिस नहीं होगी, उसका एक्सपीरियंस नहीं होगा। खाली हम उसकी स्टडी कर चुके हैं, हमें पता है कि इसमें मिल्क होगा, वाटर होगा और इसमें टी लीफ होगा और ये सब मिलाकर वाटर मिलाने से यहाँ पर चाय बनेगी। तो सिर्फ हम फिफ्टी परसेंट कह सकते हैं कि हम उसको यहाँ पर बना सकते हैं, यानी उसकी नॉलेज हमारे पास सिर्फ फिफ्टी परसेंट रहेगी। उसके बाद हम क्या करते हैं, व्यू करते हैं, यानी किसी को चाय बनाते हुए देखते हैं कि हम सामने खड़े हो जाते हैं और कोई मान लें चाय बना रहा है, वहाँ पर वो चाय बना रही हैं, तो वहाँ पर हम उनको देखते रहते हैं कि वो कैसे स्टार्ट करते हैं, कहाँ से पहले कौन सा मटेरियल उसमें मिलाते हैं, क्या करते हैं, कब क्या करते हैं। तो ये सब इस ऐसा करने से हम उसको चाय बनाने को ये मान लीजिए कि 75 तक सीख सकते हैं। यानी दूसरे को कोई भी काम करते हुए, वो चाय बनाना हो या कोई और काम हो, कोई भी एक्सपीरियंस प्रैक्टिकली वर्क हो, कोई भी काम हो, जब हम किसी दूसरे को उस काम को करते हुए देखते हैं तो हम उसका ये मान लीजिए कि 75% हम उसको गेन कर लेते हैं, 75% उसको लर्न कर जाते हैं, सीख जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हम चलते हैं सेल्फ डूइंग, यानी अब हम उस वर्क को, उस चाय बनाने को हम ख़ुद करते हैं, स्वयं करते हैं और फिर क्या होता है कि हम उसको खुद करके देखते हैं। पहले हम देखते हैं जो स्टडी किया था उसका हम सहारा लेते हैं, जो हमने दूसरे को बनाते हुए देखा था उसका सहारा लेते हैं और फिर हम उसको खुद करते हैं। तो इस तरह से हम उसको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सीख जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपने देखा, फॉर एग्जांपल हमने ये सभी यहाँ पर आज देखा इल्म और अमल। बिल्कुल मान लीजिए हमारे पास एक पेड़ है, यहाँ पर ये एक ट्री है, ये एक ट्री है और ये ट्री हम क्यों लगाते हैं कि ताकि ये हमें फ्रूट दे। हम इसको फ्रूट के लिए लगाते हैं, फल देने के लिए। इस तरह का जिस मकसद से के लिए लगाया था, हमने फ्रूट के लिए लगाया था, कोई भी उसके पास फ्रूट नहीं है तो क्या ये हमें फ़ायदा पहुंचा पाएगा? नहीं पहुंचा पाएगा। ठीक इसी तरह हमारे पास जो इल्म होता है, वो नॉलेज होती है, वो भी हमें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा पाती जब तक वो हम हमारी प्रैक्टिस में ना आए, जब तक वो हमारी प्रैक्टिस में ना आए, जब तक हमें वो एक्सपीरियंस में अगर हमारी लाइफ में हमारी सोसाइटी के लिए काम में ना आए, तब तो वो हमारे लिए बेफ़ायदा होती है, कोई फ़ायदा नहीं होता। तो आपने dear candidate, dear students and guardian, आपने देखा कि इल्म और अमल यहाँ पर किस तरह से एक दूसरे अटैच हैं और दोनों को हम किस तरह साथ लेकर चलते हैं। तो मेरी आप सभी से ये रिक्वेस्ट है कि जब भी आप कोई इल्म सीखें तो उसको अमल में ज़रूर लाएँ, उसके अनुसार ही अपनी लाइफ को गुजारें और सोसाइटी में आप अच्छा जीवन जिएँ। Thank you.